Hello guys, welcome to my channel Mamta fashion design. तो देखिए फ्रेंड्स, आज हमने ये सुंदर सी पोशाक बनाई है और इसे बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। तो देखिए कितनी सुंदर लग रही है ये वाली पोशाक। और आपको अगर ये वाली पोशाक सीखनी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। और आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे जो भी वीडियो डालें वो आपके नोटिफिकेशन में आ जाए। तो फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने ये डायमीटर को कट कर लिया है और मैंने इसकी गोलाई भी कट कर ली है, देखिए कमर वाली। और देखिए हमने ये अस्तर को चिपका लिया है प्रेस से एक साइड में, और एक हमने और लिया है देखिए अस्तर, और इसको हम अच्छे से सेट करेंगे। देखिए इस तरह से डायमीटर को ऊपर रखना है देखिए, और दोनों अस्तर को हमें नीचे लगाना है और इसके ऊपर सिलाई करेंगे। तो देखिए हमने ये सिलाई कर ली है और मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा वो भी कट कर लिया है और यहाँ पे हम कट लगाएंगे और अब हम इसको सीधा करेंगे। तो देखिए हमने ये सीधा कर लिया है और इसको अच्छे से सेट करके और यहाँ पे सिलाई लगाएंगे देखिए पूरे में, और फिर इस तरह से लगा के और इस तरह से लगाना है। तो चलिए हम सिलाई लगा लेते हैं इसके ऊपर। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने ये सिलाई कर ली है और अब हम देखिए इस तरह से पट्टियाँ लगाएंगे। तो दोनों साइड में हम पट्टियाँ लगा लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए हमने लगा के इसको रेडी कर लिया है इस तरह से, और अब हम इसके ऊपर डिज़ाइन बनाएंगे। तो इसके लिए हमने देखिए इस तरह का ये कपड़ा लिया है और मैंने इसकी लंबाई और चौड़ाई बराबर रखी है फ्रेंड्स। तो देखिए हमें इस तरह से कोनों को उठा के और इसके ऊपर रखना है देखिए इस तरह से, और अंगुली से इसको दबा देंगे इससे, और फिर हम देखिए इस तरह से इस कोने को भी मिला देंगे देखिए इस तरह से। और अब हम इसको साइड में रखेंगे। तो मैं इसको मशीन पे रख देती हूँ, देखिए इस तरह से लगा देती हूँ। और अब हम देखिए ये नेट का कपड़ा लेंगे और मैंने इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों बराबर रखी है, पाँच पाँच इंच रखी है मैंने। और देखिए इस तरह से इसका भी डिज़ाइन हम इस तरह से ही बनाएंगे।
और देखिए इस तरह से कर देना है। और फिर हम इस कपड़े को देखिए इस तरह से सेट करना है हमें, इसको हमें नीचे रखना है और नेट को हमें ऊपर रखना है। और देखिए अब हम इस तरह से करेंगे और इसका साइड का भी इसके ऊपर इस तरह से कर देंगे। तो अच्छे से सेट करके फिर हमें इस पर देखिए इसको सेट कर लेना है पहले और फिर हम यहाँ पे सिलाई कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, एक मैं और बता देती हूँ आपको कि दोनों कोनों को हमें इस तरह से लेके आना है देखिए, और फिर हम अंगुली से इस तरह से कर लेंगे। और देखिए एक बार फोल्ड और करेंगे हम इस तरह से। और अब हम नेट का कपड़ा लेंगे और इसको भी देखिए इस तरह से हम कोनों को मिलाएंगे तिकुटा इस तरह से। और देखिए इस तरह से हम एक मोड़ और करेंगे देखिए इस तरह से, और फिर हम इस पर इस तरह से लगाएंगे। देखिए इसको हमें थोड़ा सा नीचे रखना है और नीचे वाले को थोड़ा सा ऊपर, देखिए इस तरह से हमें ये दिखना चाहिए, इसके हिसाब से सेट करना है हमें। और फिर इस तरह से हम मोड़ देंगे इसको, देखिए इस तरह से, और इसको भी इसके ऊपर इस तरह से कर देंगे। तो बहुत ही आसान है फ्रेंड्स इस तरह से ये डिज़ाइन बनाना। तो देखिए अब हम इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इस तरह के ये पीस रेडी कर लिए हैं और अब हम इसके ऊपर डिज़ाइन बनाएंगे इसका। तो देखिए हम इसका पहले नेप करेंगे तो ये हमारा कंप्लीट नौ पे आ रहा है देखिए। तो इसकी गोलाई नौ इंच रखी है हमने। और अब हम क्या करेंगे, देखिए इस तरह से फोल्ड करके बराबर में, और देखिए इस तरह से दबा देना है अंगुली से। और अब हम इस पे क्या करेंगे, देखिए लाइन ड्रॉ करेंगे। जहाँ पे हमारा ये मोड़ आया है वहाँ पे हम इस तरह से लाइन कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम क्या करेंगे, देखिए ये वाली डिज़ाइन लगाएंगे। तो हमें यहाँ से स्टार्ट करना है और सिलाई कर लेंगे इसके ऊपर। तो देखिए हमें बहुत ही फिनिशिंग के साथ लगानी है। तो इस तरह से हमें जहाँ पर लाइन ड्रॉ की है वहाँ तक लगाएंगे ये।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमने ये लगा लिया है और देखिए इस तरह से। और अब हम देखिए इंची टेप को यहाँ से रखेंगे और देखिए इसका मेजरमेंट करेंगे तो ये चार पे आ रहा है और दो पे हमें निशान लगाना है। देखिए यहाँ पर इस तरह से। और अब हम नीचे से देखिए पूरा मेजर करेंगे तो ये हमारा कंप्लीट दो पे आ रहा है, तो हम दो पे निशान लगा लेंगे इस तरह से। देखिए हमें निशान देखिए इस साइड में लगाना है, जब जहाँ हमने ये डिज़ाइन नहीं बनाई है वहाँ पे हम ये निशान लगाएंगे इस तरह से। तो यहाँ पे हम गोलाई शेप देने वाले हैं फ्रेंड्स। और इस तरह से देखिए गोलाई शेप देना बहुत ही इजी होता है, तो बहुत ही आसान से हम लगा सकते हैं इस तरह से। और अब हम देखिए इसको मिला देंगे इस तरह से, तो हमारा ये गोलाई आ जाएगी इसकी। तो देखिए हमने ये गोलाई कर ली है। और अब हम देखिए यहाँ से मेजर करेंगे तो ये दो पे आ रहा है। और देखिए हमने ये नेट लिया है इस तरह का और इसकी हमने चौड़ाई रखी है ढाई ढाई इंच हमने इसकी चौड़ाई रखी है। वो हमारा दो पे आ रहा था तो हमें आधा इंच इसका एक्स्ट्रा लेना है, तो वो हमारा सिलाई पे आएगा। और देखिए इस तरह से हम पट्टी को फोल्ड करके देखिए अंदर की साइड में फोल्ड करना है और जहाँ पे हमने निशान लगाया था वहाँ से हम इस तरह से देखिए इस तरह से प्लेट बनाएंगे और इसके ऊपर देखिए इस तरह से हमें बना के यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। तो फ्रेंड्स बहुत ही आसान है ये वाली पोशाक बनाना, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही फटाफट से बन जाती है इस तरह की ये पोशाक। और हम जब अपने लड्डू गोपाल जी को पहनाते हैं तो बहुत ही सुंदर लगती है इस तरह की ये पोशाकें। तो देखिए हम इस तरह से ये फ्रिल को लगा के इसमें रेडी कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमें लगाना है। तो इस तरह से हमें इसको कंप्लीट कर लेना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इस तरह से ये लगा लिया है, बहुत ही सुंदर लुक आया है फ्रेंड्स। देखिए बहुत ही फिनिशिंग के साथ लगाई है हमने ये। और अब हम देखिए यहाँ से मेजर करेंगे तो ये हमारा दो पे आ रहा है देखिए, और हमें दो से ज़्यादा चौड़ाई रखनी है पट्टी की। तो हमने देखिए इस तरह की ये पट्टी ली है नेट की और इसकी चौड़ाई हमने ढाई इंच रखी है फ्रेंड्स। और जो ज़्यादा होगा तो उसको हम बाद में कट कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने कॉर्नर को निकाला है और अब हम देखिए इसकी फ्रिल रेडी करेंगे इस तरह से। इस तरह से हमें फ्रिल को रेडी करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने ये फ्रिल को रेडी कर लिया इस तरह से। और अब हम देखिए ये कमर की गोलाई है, वहाँ पे हम लगाएंगे इसको। इस तरह से हमें अच्छे से सेट करके और इसके ऊपर सिलाई कर लेना है। देखिए इस तरह से हम सेट करेंगे और सिलाई कर लेंगे। तो देखिए हमें सिलाई करते समय नीचे से थोड़ा फोल्ड कर देना है ताकि इसकी कॉर्नर ना दिखे, तो बहुत फिनिशिंग के साथ ये बन जाएगी। और फिर हमें सिलाई करनी है इसके ऊपर। तो इस तरह से हम इसको लगा लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको सील के रेडी कर लिया है और जो एक्स्ट्रा धागा है उसको कट कर लेंगे। और देखिए इस तरह से बहुत ही सुंदर लुक आया है। और अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हमारी ये जो फ्रिल बराबर में नहीं है उसको हम कट कर लेंगे। तो चलिए मैं इसको पूरी गोलाई के साथ में कट कर लेते हैं। जहाँ पर भी हमें ये बड़ा छोटा दिख रहा है उसको हम कट करेंगे। तो देखिए हमें इस तरह से कट कर लेना है। देखिए तो देखिए हमने ये कट करके इसको बराबर में कर लिया है। और अब हम देखिए यहाँ से मेजर करेंगे तो ये हमारा चार पे आ रहा है। देखिए तो चार इंच चौड़ी हमें पट्टी लेनी है। तो देखिए हमने ये नेट की पट्टी ली है और इसकी चौड़ाई हमने देखिए चार से थोड़ा ज़्यादा रखा है हमने, ताकि जो भी हमारा ये ऊपर नीचे होगा उसको हम गोलाई से अच्छे से दे सकेंगे। तो देखिए हमने थोड़ा ज़्यादा रखा है इसको। और देखिए अब हम इस तरह से फ्रिल को रेडी करेंगे। तो इस तरह से हमें फ्रिल बनानी है इसके लिए।
तो देखिए हमने ये रेडी कर लिया है और अब हम देखिए इसको इस साइड में सेट करेंगे। पहले हम कॉर्नर पर लगाएंगे और जब हम कॉर्नर से स्टार्ट करते हैं तो हमें क्या करना है, थोड़ा अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। देखिए इसको इस तरह से, ताकि ये फिनिशिंग के साथ लगे। और इसके ऊपर सिलाई कर लेते हैं। देखिए इस तरह से हमें इसको सेट करके और सिलाई कर लेते हैं। तो देखिए हमने ये सिलाई कर ली है और अब हम देखिए क्या करेंगे, इस तरह से इसको सेट करके फिर जो भी हमारा ये हमें बड़ा दिख रहा है तो उसको हम कट कर लेंगे। देखिए तो हमारी ये डिज़ाइन पूरी नहीं दिख रही है नीचे वाली, तो उसके हिसाब से हम कट करेंगे। देखिए तो देखिए हमने ये कट कर लिया है और अब हम लगाएंगे नेफा। तो इसके लिए हमने देखिए ये इस तरह का कपड़ा लिया है और दो इंच चौड़ा रखा है इसको। और देखिए इस तरह से फोल्ड करके फिर हमें डबल कर लेना है इस तरह से। और अब हम देखिए इस तरह से इसको लगाएंगे और इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। तो देखिए हमने ये सिलाई करके लगा ली है पीछे की साइड में। और अब हम देखिए ऊपर की साइड में देखिए इस तरह से हमें करके और इसमें पहले हम ये डोरी डालेंगे देखिए इस तरह से, और फिर यहाँ पे सिलाई करेंगे। तो देखिए हमने ये लगा के इसको रेडी कर लिया है, बहुत ही फिनिशिंग के साथ लगाया है फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरह से हमारी ये डोरी भी लगा ली है हमने। और अब हम देखिए हमने ये नेट लिया है और इसको मैंने चार फोल्ड करके रखा है देखिए इस तरह से। और अब हम एक फोल्ड और कर लेंगे इस तरह से देखिए, और इसका हम चोली बनाएंगे। तो देखिए हमें चार और पाँच नंबर Kanha ji ke liye बनानी है। तो देखिए हमें ढाई इंच रखा है इसकी लंबाई और दो इंच हमने इसकी चौड़ाई रखी है। और अब अब देखिए इसको इस तरह से फोल्ड करके ऊपर सिलाई करेंगे इसके ऊपर। तो देखिए हमने ऊपर की साइड में सिलाई कर ली है और अब हम लगाएंगे टिश्यू टेप। तो देखिए हमें टिश्यू टेप को किस तरह से लगाना है, इस तरह से हमें थोड़ा छोड़ के और देखिए इस तरह से हम लगाएंगे और यहाँ से कट कर लेंगे और इसके बराबर एक और कट करेंगे देखिए इस तरह से।
और अब हम देखिए इसको इतनी सिलाई करेंगे, सिलाई करेंगे और फिर इसके बाद में इसको अटैच करेंगे। देखिए हमारी ये हाफ में हमने सिलाई कर ली है और जितना हमारा ये कपड़ा है उसके हिसाब से हमने लेस को ऐसे ही रखा है और इस तरह से देखिए रख के और इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। तो इस तरह से ये चोली बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स और बहुत सुंदर भी लगती है। तो इस साइड में भी हम ये टिश्यू टेप लगा लेते हैं। तो देखिए हम थोड़ा इसको सिल रहे हैं। तो दूसरी पट्टी को भी हम थोड़ा सा सील लेंगे और फिर देखिए फ्रेंड्स ये थोड़ा सा मेरे को ज़्यादा चौड़ा लग रहा है तो मैं इसको कट कर लेती हूँ। और देखिए अब हम इसके अंदर इसको अटैच कर लेंगे इस तरह से। तो बहुत ही आसान है इस तरह से ये चोली बनाना। और इसके ऊपर हम सिलाई कर लेते हैं। तो देखिए चोली हमारी रेडी है। और अब हम क्या करेंगे, देखिए जो भी हमारा धागा है उसको कट कर लेंगे और बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनाई है देखिए फ्रेंड्स। और अब हम इसके ऊपर लगाएंगे तो हमें देखिए इस तरह से बराबर करना है इसको, इस तरह से बराबर निशान करके फिर हमें इसको अच्छे से लगाएंगे। तो देखिए इस तरह से मैं इसको लगाऊंगी। जहाँ हमारा ये बीच आ रहा है उसको हम इस तरह से पकड़ के रखेंगे और इसको चोली को भी हम इस तरह से बीच सेंटर में रखेंगे। देखिए तो बहुत ही इजी से ये लग जाएगी। तो चलिए मैं इसके ऊपर सिलाई कर लेती हूँ। तो देखिए हमने इसको लगा के रेडी कर लिया है और बहुत ही सुंदर बनी है फ्रेंड्स। और थोड़ा सा हम इसके ऊपर डेकोरेट कर लेते हैं। तो देखिए हमने इस तरह की ये बूंटी ली है और इसके ऊपर हम देखिए इस तरह से लगाएंगे। और देखिए इस साइड में हमने अलग बूंटी ली है, देखिए ये वाली। तो इस तरह से हम देखिए ये लगाएंगे इस साइड में। तो देखिए फ्रेंड्स हमने इस तरह से इसको रेडी कर लिया है। कितना सुंदर लुक आया है इस पोशाक का। और देखिए जो हाफ कट मोती होते हैं वाइट वाले, वो वाले लगाए हैं हमने इसमें। कितना सुंदर लुक आया है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनी है फ्रेंड्स। तो देखिए हमने इस तरह से पूरे में गिन्नी को लगा लिया है और देखिए हमने चोली को भी इस तरह से डेकोरेट किया है। तो फ्रेंड्स आपको ये पोशाक कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी हेल्पफुल रहे। तो फ्रेंड्स ये वाली पोशाक जब आप अपने लड्डू गोपाल जी को पहनाओगे तो बहुत ही सुंदर लुक आएगा फ्रेंड्स। देखिए कितनी खूबसूरत से बनी है ये हमारी ये पोशाक। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, take care.